नमस्कार दोस्तों, pahadiayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा चमत्कारी जड़ी बूटी का पौधा लेकर आया हूं जिसे सत्यानाशी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह सत्यानाशी एक बहुत ही अच्छा चमत्कारी जड़ी बूटी का पौधा है। आज मैं आपको इसी पौधे के फायदों के बारे में बताऊंगा कि यह पौधा हम किन किन रोगों पर उपयोग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, फायदे जानने से पहले आप इस पौधे को देखकर पहचान लीजिए कि यह पौधा कैसा होता है। अगर आप इस पौधे को पहचाने रहेंगे तो आप अपने बीमारी में इसका भली भांति उपयोग कर सकेंगे। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, इस पौधे का हर हिस्से में कांटा होता है। इसके पत्तों में कांटे होते हैं, इसके फलों में कांटे होते हैं, इसके फूलों में कांटे होते हैं। यानी इस पेड़ के, इस पौधे के हर हिस्से में कांटे ही कांटे भरे हुए हैं। इतने कांटे हैं कि अगर आप हाथ लगाएंगे तो आपके हाथों में कांटे चुभ जाएंगे। और हाँ दोस्तों, इस पौधे का फूल पीला पीला होता है, सुनहरा रंग का। तो इस पौधे को सत्यानाशी के नाम से तो जाना ही जाता है, प्लस इसे स्वर्ण क्षीर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसके फूल पीले होते हैं, इसीलिए इसका एक नाम और है स्वर्ण क्षीर, यानी सोने का रंग जैसा। और हाँ दोस्तों, इसके किसी भी हिस्से का आप तोड़ेंगे तो इसमें पीले पीले दूध निकलते हैं, इसलिए इसे स्वर्ण क्षीर कहा जाता है। दोस्तों, कहीं कहीं इसे सियाल कांटा भी कहते हैं और उर्दू में इसे ब्रह्म डांडी भी कहते हैं। तो इस तरह से दोस्तों अलग अलग भाषाओं में इसके अलग अलग नाम हैं। आप इसे किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, यह पौधा दो फुट से लेकर तीन फुट, बड़ा से बड़ा चार फुट तक हो जाता है। और इसमें जो फली रहते हैं वो जब कच्चा फली होता है तो हरा हरा होता है, सूख जाने के बाद वह फली ब्राउन कलर हो जाता है। और इसके अंदर बीज जो है, जब कच्चा बीज रहता है तो सफ़ेद रहता है, पक जाने के बीज काला हो जाता है। दोस्तों, बीज बिल्कुल राई के दाना जैसा दिखाई देता है, जिस तरह सरसों होता है, सरसों का बीज, उसी तरीके से इसका भी बीज होता है। तो चलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पौधे को देखकर पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब हम सत्यानाशी के फायदों के बारे में जानें कि आखिर इसको हम किस रोग में किस तरह से उपयोग करेंगे। तो देखिए दोस्तों, किसी भी प्रकार का त्वचा रोग हो, दाद हो, खाज हो, खुजली हो, एक्जिमा हो, अकवत हो, तो आप इसके पत्तों को पीस कर इसका रस निकाल कर लगाइए तो दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, अकवत, अपरस, हर प्रकार की चमड़ी का रोग, स्किन का रोग ठीक हो जाता है। घाव हो, फोड़ा फुंसी हो, उसमें आप इसके पत्तों को पीस कर डायरेक्ट लगा दीजिए, छोप दीजिए, तो भी घाव, फोड़े, फुंसी ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, किसी माता बहनों को गाल में छाई हो, काले काले दाग हो, निशान हो, तो आप इसके पूरे के पूरे पौधे को सिलबट्टा में पीस कर या फिर इसके बीज और इसके इसके कच्चे बीज, फली, इसके फूल, पत्ते को पीसकर पत्थर के सिल में चटनी बनाकर अगर काले काले जहाँ दाग है वहाँ लगाते हैं तो वह काला दाग निकलकर लाल हो जाता है, चेहरा खिल उठता है, लाल लाल चेहरा दिखने लगता है। इतना फायदेमंद चमत्कारी या जड़ी बूटी है दोस्तों। और अगर किसी के दाने फोड़े फुंसी हैं, चेहरे में पिंपल्स हैं, तो उसमें भी आप इसे पीस कर कूट कर इसका रस लगाइए या फिर इसे डायरेक्ट चटनी बनाकर लगा दीजिए तो वह दाने फोड़े फुंसी पिंपल्स ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, मार लगने की वजह से अगर कोई हिस्सा कट गया है, रक्त बह रहा है, तो उस रक्त को रोकने के लिए आप इसके रस को लगा दीजिए, पीस कर इसका चटनी लगा दीजिए तो बहता हुआ खून रुक जाता है। इस तरह से जितने भी त्वचा रोग है दोस्तों, सभी त्वचा रोग में यह काफ़ी फायदेमंद है। यहाँ तक कि दोस्तों अगर किसी को पर्सनल पार्ट में घाव है, फोड़े फुंसी हैं, सिफिलिस का बीमारी है या सोराइसिस है, गचकरण है, यानी किसी भी प्रकार का त्वचा रोग हो, सभी पे आप इसका उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो इसे डायरेक्ट पत्थर के सिल में पीस कर चटनी बनाकर लगा सकते हैं, और दूसरा आप अगर इसके सुखाकर पीस कर घर में रखे हुए हैं तो आप इसका दो चम्मच पानी में डालकर काढ़ा बनाकर उस काढ़ा से आप सड़े गले घाव को, कुष्ठ रोग के घाव को, शुगर वाले जो घाव होते हैं भरते नहीं, उसे भी आप धोइए तो फायदा होगा। और शुगर के घाव में भी इसका रस निकाल कर लगाइए, जिसे गैंग्रीन कहते हैं, वह भी इससे ठीक होगा। यानी सारे के सारे त्वचा रोग का रामबाण औषधि है दोस्तों यह सत्यानाशी का पौधा। और हाँ दोस्तों, अब मैं आपको इसके और फायदे बताता हूँ। अगर आंख में रतौंधी है तो इसके पत्तों को तोड़िए, उसमें से पीला पीला दूध निकलेगा, उस दो तीन बूंद दूध लीजिए और दो तीन बूंद वो घी लीजिए और मिलाकर आंखों में काजल की तरह लगाने से आंखों का रोग ठीक होता है। चाहे आंखों में जलन हो, लालिमा हो, आंखों से पानी गिरता हो, आंखों में मोतियाबिंद हो, या फिर आंखों से कम दिखाई देता हो, रोशनी की कमी हो, तो दोस्तों आप इसका दूध घी मिलाकर लगा सकते हैं गाय के घी के साथ में, काजल की तरह आपको फायदा होगा। दोस्तों, श्वास रोग भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके पत्तों को पीसकर पाँच एम एल रस एक गिलास दूध में डालकर पीजिए, श्वास रोग में फायदा होगा। या फिर मक्खन मलाई में पाँच एम एल इसका रस पत्तों का निकालकर मिलाकर चाटिए तो भी फायदा होगा। या फिर गाय के घी में इसके पाँच एम एल रस को निकालकर, रस ना मिले तो इसके पत्तों को आप तोड़ोगे तो उसमें से पीले पीले दूध निकलेंगे, वह दूध पाँच एम एल मक्खन घी में मिलाकर सेवन करने से श्वास रोग में फायदा पहुंचता है। अब आओ और हम इसके फायदों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, यह पुरुषों की स्टेमिना पावर को बढ़ाने का काम करता है, ताकत को बढ़ाता है, शीघ्र पतन को मिटाता है, वजीकरण जड़ी बूटी पौधा है। करना क्या है, इसके नीचे जो जड़ है उस जड़ को लाकर धोकर साफ कर लीजिए। धोने के बाद उसे सुखाकर उसको कूट पीस कर पाउडर बना लीजिए। मिश्री मिलाकर तीन ग्राम सुबह तीन ग्राम शाम सेवन कीजिए और दूध पीजिए। एक उपाय ये हो गया पावर बढ़ाने के लिए। दूसरा उपाय मैं आपको ये बताता हूँ पावर बढ़ाने के लिए कि इसके जड़ को लाइए, टुकड़े टुकड़े काट कर सुखा लीजिए। सुखाने के बाद उसे थोड़ा सा कूट लीजिए, जवकूट कर लीजिए। फिर उस जवकूट में आप क्या कीजिए, पचास ग्राम अगर इसका जड़ है तो पचास ग्राम बड़ बरगद का दूध ले लीजिए और उस दूध में इसे खूब घोटिए। घोटते घोटते जब यह दूध, जब बरगद का दूध इसके जड़ में मिक्स हो जाए तो क्या करना, फिर पचास एम एल पान के पत्ते का रस निकाल कर उसमें घोटना है। इसी तरीके से दोस्तों दो तीन भावना देना है बड़ के दूध और पान के पत्तों के रस से। भावना देने के बाद रगड़ना है, रगड़ने के बाद फिर इसको धूप में रख के सुखा देना है। जब थोड़ा सूख जाए तो इसके गोल गोल गोलियां एक एक ग्राम को बना लीजिए और फिर सुबह शाम दूध के साथ में सेवन कीजिए तो इससे भी वजीकरण बढ़ेगा, शारीरिक ताकत बढ़ेगा, धातु पुष्ट होगा, समय बढ़ेगा, टाइमिंग बढ़ेगा इसके सेवन से। दोस्तों यह एक बहुत ही अच्छा चमत्कारी जड़ी बूटी है, लेकिन जो लोग नहीं जानते, नहीं पहचानते हैं तो उसे उस इसे तो दोस्तों जो लोग नहीं जानते, नहीं पहचानते हैं तो इसे कांटे वाला पौधा समझते हैं, डरते हैं, छूते भी नहीं हैं। दोस्तों अगर किसी का बाल टूट गया, बलतोड़ हो गया तो भी आप इसके पत्तों को पीसकर बलतोड़ में लगाते हैं तो फायदा होगा। और हाँ दोस्तों, एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, इसके बीजों का तेल भी मिलता है, सत्यानाशी तेल। उस तेल का आप उपयोग कर सकते हैं हर प्रकार के त्वचा रोग में, दांत खाज खुजली में, एक्जिमा में, अकवत में। यहाँ तक कि दोस्तों अगर किसी का बाल झड़ता उड़ता हो कीटाणुओं की वजह से तो आप बाल की जड़ में इसके तेल को लगाइए तो फायदा होगा। दोस्तों पीलिया रोग में इसके बीजों के तेल करीबन आठ दस बूंद, गिलोय के जूस दस एम एल लेकर उसमें डालकर पीने से पीलिया रोग ठीक होता है। तो दोस्तों श्वास रोग में भी आप इसका इसके जड़ का चूरन एक चुटकी घी में मिलाकर डायरेक्ट चाट कर खा सकते हैं, उसमें भी फायदा होगा। दोस्तों यह सत्यानाशी पौधा एक एंटीबायोटिक पौधा है, एंटी माइक्रोबियल पौधा है, एंटीसेप्टिक पौधा है। इसलिए दोस्तों हर प्रकार की बीमारी में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों जिस तरह से इसका नाम है सत्यानाशी, यह बीमारियों को सत्यानाश कर देता है। तो चलो दोस्तों इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, pahadiayurvedic.